हम लोग UPSC CSET में पूछे गए एक reasoning का question देखेंगे निमने लिखित सिंखला पर ध्यान दीजिये सिंखला का मतलब एक सिरीज दे रखा है जिसका next term क्या होगा वो find करना है सिरीज में चार dates दे रखा है और पूछ रहा है कि अगला date क्या होगा तो date क्या है? 4 दिसंबर 1995, 1 जनवरी 1996, 29 जनवरी 1996, 26 फरवरी 1996 तो इसके next वाला date कौन सा होगा? तो सबसे पहले हम आप्सन पर ध्यान देंगे तो आप्सन में है 24 तीन च्यानवे, 25 तीन च्यानवे, 26 तीन च्यानवे, 27 तीन च्यानवे सभी आप्सन में year और month सेम है तो year और month को देखना ही नहीं है, बस date में देखना है कितना changing हो रहा है तो 4 दिसंबर से एक जनवरी हुआ 4 दिसंबर से एक जनवरी में 28 days का difference है क्यों? क्योंकि December में 31 days होता है 4 में 27 एड करेंगे तो 31 होगा और 27 में एक और एड करेंगे तो एक जनवरी हो जाएगा मतलब 28 days का gap है इसी तरह एक जनवरी से 29 जनवरी की बात करें तो 28 days का gap है इसी तरह 29 जनवरी से 26 फरवरी की बात करें तो इसमें भी 28 days का gap है क्योंकि 1996 एक लीट एर है और लीट एर में 29 days होता है फरवरी इसलिए इसमें भी 28 एड करना पड़ेगा उसके बाद अगर हम 26 फरवरी 1996 में 28 days को एड करेंगे तो ये 25 तीन 1999 होगा क्योंकि ये लीट एर है तो अगर हम 26 से काउंट करेंगे तो 3 days तो फरवरी का ये हो गया उसके बाद और उसमें 25 एड करेंगे तो 25 मार्च 1999 हो जाएगा और अप्सन नमर भी मेरा है 25 मार्च 1999 जो की करेक्ट अप्सन नमर भी मेरा है क्योंकि अप्सन नमर भी मेरा है